Hey everyone, welcome to my channel Learn Mass Communication. और हम जो इस वीडियो में टॉपिक कवर करने वाले हैं that is role of media in democracy. तो जैसा कि हम सब जानते हैं, जितने भी media के स्टूडेंट्स हैं, कि हमारी media को डेमोक्रेसी का, गणतंत्र का चौथा स्तंभ कहा जाता है। तो उसका गणतंत्र में, डेमोक्रेसी में रोल क्या है media का, उसके बारे में हम जानने की कोशिश करेंगे। और आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और टॉपिक को समझने के लिए वीडियो को पूरा देखिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम डेमोक्रेसी की बात कर लेते हैं कि डेमोक्रेसी होता क्या है। It means a system of government in which all the people of a country can vote to elect their representative. एक गणतंत्र राज्य वो होता है जहाँ पर एक गवर्नमेंट को बनाने के लिए जो उस देश के लोग होते हैं वो वोट कर सकते हैं, उनके पास वोट करने का अधिकार होता है, अपना प्रतिनिधित्व, अपना जो उनका नेतृत्व कर सकता है उसको चुनने का उनके पास अधिकार होता है। वो होता है गणतंत्र राज्य देश, एक डेमोक्रेसी। तो उसमें, उस डेमोक्रेसी में हमारी media का क्या रोल होता है उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले media की बात करें तो media came into existence in 1780। ये हम सब जानते हैं जितना भी कि हमारी जो media है सबसे पहले जो हमारे इंडिया में एग्जिस्टेंस में आई थी वो 1780 में आई थी। उस कौन सा न्यूज़पेपर था पहले जो आया था, that was Bengal gazette, जो आपके जेम्स अगस्टस हिकी हैं उन्होंने लॉन्च किया था बंगाल गजट 1780। तो तब से ही media का जो है एग्जिस्टेंस माना जाता है इंडिया में। जब पहली बार न्यूज़पेपर स्टार्ट होना शुरू हुआ था तब से ही जो media है वो भारत में एग्जिस्टेंस हुई थी, एग्जिट हुई थी। So and since then it has matured leaps and bound. तो तब से उसने कई ज़्यादा उतार चढ़ाव media ने इतने सालों में देखे हैं और आज जो हमारी प्रेजेंट media है वो उस दिन का ही नतीजा है जब पहली बार हमारी media स्टार्ट हुई थी। It has been playing a very important role in shaping human minds. ये तो सब जानते हैं कि media हम लोगों के दिमाग को मोल्ड अप करने के लिए, हमारी एक धारणा बनाने में और हमारी सोच को डेवलप करने में या सोच को बदलने में कितना बड़ा रोल प्ले कर रही है। हम media के डिबेट्स को देखकर, आर्टिकल्स को पढ़कर ही अपनी सोच बनाते हैं कि अच्छा अगर media ऐसा सोच रही है, media ऐसा दिखा रही है तो वाकई ही ऐसा हो रहा है, और हमारा जो सोच है, हमारी जो माइंड सेटअप है वो बदलता है या फिर उसके अकॉर्डिंग मोल्ड अप होता है। तो एक मतलब ये भी एक रोल होता है media का हमारी लाइफ में, ये हमारी सोसाइटी में। मैंने role of media and society video पहले बना रखी है, यूनिट वन में मैंने इस वीडियो को कवर किया था, वहाँ से आप उसे देख सकते हो। तो हमने उसमें सोसाइटी पे क्या, जैसे मैंने अभी बताया कि हमारे माइंड सेटअप को मोल्ड अप करने में मदद करती है, तो हमारी सोसाइटी पे असर पड़ता है इस चीज़ का। तो इसी तरीके से डेमोक्रेसी पे क्या असर पड़ता है वो हम इस वीडियो में डिस्कस कर रहे हैं।
Media plays a crucial role in shaping a healthy democracy. It is the backbone of democracy. मतलब जिस तरीके से सोसाइटी को मोल्ड अप करने में media बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है, उसी तरीके से media जो है हमारी डेमोक्रेसी को भी एक हेल्दी वे में चलाने के लिए बहुत बड़ा रोल प्ले करती है। मतलब एक काइंड ऑफ डेमोक्रेसी की बैकबोन इसे कहा जाता है, क्योंकि हमारी सरकार क्या काम कर रही है, हमारी सरकार क्या योजने, योजनाएँ लेकर आ रही है या जनता के हित में वो क्या काम कर रही है, ये सब हम media का काम होता है जनता तक पहुंचाना, लोगों को इस चीज़ से अवगत कराना, उनको इस चीज़ के बारे में अवेयर कराना, अवेयरनेस फैलाना। तो एक तरीके से media बहुत इंपॉर्टेंट क्रूशियल रोल प्ले करती, रोल प्ले करती है आपकी डेमोक्रेसी में। Media makes us aware of various social, political and economical activities happening around the world. ये तो हमें पता ही है कि media जो है हमें जितनी भी आपकी सोशल एक्टिविटीज़ चल रही हैं आपके वर्ल्ड में, या फिर पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ चल रही हैं, इकोनॉमिकल एक्टिविटीज़ चल रही हैं, उन सब चीज़ों के बारे में हमें जानकारी देता है, इन्फॉर्म करता है। उसको देखकर हमें हमारी सराउंडिंग्स में क्या चल रहा है, अब भले ही लॉकडाउन में हम एक घर में बंद थे, लेकिन हमारे पूरे देश में, हमारे पूरे विदेश में क्या हो रहा है, हमें हर चीज़ की जानकारी थी। क्यों? सिर्फ media की वजह से, क्योंकि media ने हमें वो सारा कवरेज देके हमें एक एक जगह की जानकारी हमें दी थी, जिसकी वजह से हम अपना जो है हर चीज़ घर में एक जगह बैठे होने के बावजूद हमें हर जगह की सब जगहों की जानकारी थी कि कहाँ पर क्या चल रहा है। फिर it is like a mirror which shows us और strive to show us the bare truth and the harsh realities of life. Means सच में एक media जो है, जो पत्रकारिता है, वो एक तरीके से शीशे की तरह होता है, मिरर की तरह होता है, जो हमें एक सच्चाई से अवगत कराता है कि हम जैसा सोच रहे हैं वैसा नहीं है, उसके पीछे का सच्चाई ये है। या फिर, अ, कोई भी चीज़ अगर हम सोचते हैं कि बहुत अच्छी है तो media उसके बारे में सच्चाई अगर उसको लगता है कि वो सच नहीं है तो वो आपकी सोच को बदलने की कोशिश करता है, वो सच्चाई आपके सामने की लाने की कोशिश करता है और हमारी ज़िंदगी जितनी भी हार्श रियलिटीज़ हैं उन सब चीज़ों से हमें रूबरू कराने की कोशिश करता है media. उसके बाद the media has undoubtedly evolved and become more active over the years. इसमें नो डाउट कि media जो है कुछ आने वाले पिछले सालों से बहुत ज़्यादा इवॉल्व हुई है और काफ़ी ज़्यादा एक्टिव हुई है अपने कामों में। और मीन्स पहले क्या था कि इतना ज़्यादा हमें, अ, वो मतलब देखने को नहीं मिलता था, कहते ना मसाला लगा के चीज़ों को दिखाना, हमें पहले media नॉर्मल वर्क कर रही थी, लेकिन अब हमें हर चीज़ की media बहुत ज़्यादा एक्टिव है, हमें हर जगह की खबर देखने को मिल सकती है। हम मतलब अब इंटरनेट पे इतना हम हर वक्त हर सेकंड की खबर, हमें कहाँ पर क्या बहुत बड़ी खबर होती है हम तुरंत देखने को मिल जाती है। तो एक तरीके से ये एक्टिवनेस ही है media की, जो हमें पल पल की खबर देके हमें हर सेकंड अपडेट करता रहता है। It is the media only who remind politicians about their unfulfilled promises at the time of elections.
अब जब इलेक्शंस होते हैं उस टाइम पे media अपना कैंपेन चलाती है। वो क्या करती है, लोगों के पास जा जाके उनसे पूछती है कि आपकी जो पिछली सरकार थी, जो मतलब जो इस टाइम इस समय सरकार काम कर रही है, उसने आपके क्षेत्र में क्या क्या काम कराया है, या फिर आपको क्या क्या सुविधाएँ उपलब्ध कराई हैं और किस हद तक उसने अपने प्रोमिसेस को, जो पॉलिटिशियन आपके यहाँ है, जो विधायक, जो सांसद है, उसने किस हद तक अपनी वादों को पूरा किया है। तो ये सब चीज़ों की जानकारी जो सर्वे media कैंपेन चलाकर लेकर आती है, उससे पॉलिटिशियंस को देखते हैं और वो सोचते हैं कि अगर media हमारे बारे में इस तरीके से दिखाएगी तो उनकी छवि खराब होगी और उन्हें अगले टाइम वोट कोई नहीं देगा। इसलिए पॉलिटिशियंस को media ये सब दिखाकर उनके प्रोमिसेस रिमाइंड कराती है कि अगर आपको इलेक्शंस में फिर से जीतना है तो अपने प्रोमिसेस जो आपने किए थे उन्हें आपको फुलफिल करना होगा। तो TV news channel excessive coverage during elections help people, especially illiterates, in electing the right person to the power. Means अब हर कोई तो लिटरेट नहीं है, कुछ रूरल एरियाज़ में हमें कुछ ऐसे लोग भी मिल जाते हैं जो कम पढ़े हुए हैं या फिर जिनकी शिक्षा पूरी नहीं हो पाई है, जो इलिटरेट हैं। तो ऐसे लोग अपना वोट किसे दें और वो किस तरीके से डिसाइड करें कि उन्हें क्यों कौन, मतलब ऐसा कौन सा व्यक्ति है जिसे उसे सत्ता में बिठाना है, पावर में लाना है। तो ये उनकी मदद कौन करता है? उनकी मदद एक media करती है। वो media को देखकर वो सीखते हैं टीवी देखकर कि अच्छा ये इस तरीके से दिखा रही है media, तो मतलब ये इंसान ऐसा है, इसने ये काम नहीं किया है या फिर ये काम ये ऐसे कर सकता है। तो मतलब वो सोच के अपने डिसीजंस बनाता है उसके बारे में और वो सोचता है कि अच्छा अगर जैसे हमारे अभी पीएम है नरेंद्र मोदी, तो उनके बारे में media जितना भी अच्छा अच्छा दिखाती है तो हम जितने भी आपके इलिटरेट पीपल होते हैं तो उनको नहीं पता कि क्या वो चल रही है, लेकिन जिस तरीके से media आसान भाषा में लोगों के सामने उनकी योजनाओं को, उनके कामों को या फिर किसी भी चीज़ के बारे में सामने लेकर आती है तो उन्हें लगता है कि अच्छा इन्होंने ये काम किया है, ये हमारा अच्छा कर रहे हैं या फिर ये चीज़ उन्होंने हमारे लिए अच्छी नहीं करी। तो वो एक तरीके से उनके दिमाग में एक सेटअप बैठता है कि कौन सा इंसान, कौन सा व्यक्ति सही है जिसको हम वोट करके सत्ता में ला सकते हैं। तो this reminder compels politician to be up to the their promises in order to remain in power. तो जैसा मैंने आपको पहले बताया कि यही जो रिमाइंडर, जो कैंपेन, जो सर्वे, जो media किसी भी पॉलिटिशियन के बारे में अपने न्यूज़ चैनल्स पे, न्यूज़पेपर में छापती है, न्यूज़ चैनल्स पे दिखाती है, तो उससे क्या होता है कि पॉलिटिशियंस पे एक दबाव बनता है, मतलब एक प्रेशर होता है उनके ऊपर कि उन्हें अपने प्रोमिसेस को पूरा करना पड़ेगा, नहीं तो वो अगली बार इलेक्शन में नहीं आएँगे। और उन्हें अगर पावर में रहना है, उन्हें अगर सत्ता में रहना है, तो जो media उनके बारे में दिखा रही है कि उन्होंने ये काम नहीं करा है, तो उन्हें जल्द से जल्द उस काम को पूरा कर देना है, या तो उनको अपना जो भी उन्होंने अपनी जनता से वादा किया है उस प्रॉमिस को उन्हें जल्द से जल्द पूरा करना होगा, तभी वो अगली बार इलेक्शन में आएँगे, नहीं तो अगली बार उनके लिए कोई वोट नहीं करेगा। Television and radio have made a significant achievement in educating rural, rural illiterate masses in making them aware of all the events in their languages. Means television और रेडियो ये एक media का ही वो है, पार्ट है, तो इन्होंने एक बहुत ज़्यादा सिग्निफिकेंट अचीवमेंट हासिल करी है। जो गांव के लोग हैं, जो कम, जिन्होंने शिक्षा कम ली है या फिर जिस कारणवश नहीं पढ़ पाए हैं, तो उन लोगों को एजुकेट करने में, मीन्स उन लोगों को अवेयर करने में तरह तरह की जितनी भी पॉलिसीज़ होती हैं या फिर जो योजनाएँ होती हैं या फिर वो अपना अपने लिए किस तरीके से आगे भला कर सकते हैं, किन चीज़ों से जुड़ सकते हैं या फिर अपना करियर कैसे बना सकते हैं, इन सब चीज़ों के बारे में उनकी ही भाषा में उनको समझाने की कोशिश करी है media. Media अब ये तो नहीं है खाली इंग्लिश में ही न्यूज़ दे रही है, हिंदी में न्यूज़ दे रही है, अब media हर लैंग्वेज में अपने चैनल चला रही है, हर लैंग्वेज में अपना न्यूज़पेपर छाप रही है, हर लैंग्वेज में जो है रेडियो, रेडियो चैनल चल रहे हैं। तो इस तरीके से उनकी ही भाषा में उनको एजुकेट कर रही है media कि उनको आसपास के जितने भी इवेंट्स हैं उनके बारे में उन्हें पता हो और वो कहीं पे भी किसी भी तरीके से पिछड़े ना रहें। Coverage of exploitative malpractices of village heads and moneylender has helped in taking stringent action against them by attracting government attention. Means media ने जो डेमोक्रेसी में, जो गणतंत्र में सबसे मेन रोल यही प्ले करा है कि उन्होंने अपराध पर रोक लगाने की बहुत कोशिश करी है। जो गांव के प्रधान होते हैं, जो गांव के मुखिया होते हैं, वो किसी ना कैसे करके अपने गांव की जो जनता होती है, जो गांव के लोग होते हैं, उनको दबाने की कोशिश करता है, क्योंकि हो सकता है कि आ, सारा जो जिम्मा होता है गांव का प्रधान के ऊपर होता है, तो वो आ, सरकार जनता से ना मिलके प्रधान से जानकारी ले रही है कि कहाँ गांव में क्या चल रहा है, वो तो सब अच्छा दिखा रहा है, लेकिन कहीं ना कहीं प्रधान अगर ऐसा है कि वो अपने गांव की मदद नहीं कर रहा है और सारा पैसा अपनी जेब में रख रहा है, तो वो गांव के लिए अच्छा नहीं होता। तो इस केसेस में भी कि media एक एक गांव में कोने कोने में से खबरें लेकर आती है, जगह जगह से हर चीज़ की जानकारी रखती है। तो इसके बारे में जब लोगों को ये मतलब ये मुद्दा उठता है, media में आता है, लोगों तक, सरकार तक पहुंचता है, हुक्मरानों तक पहुंचता है, तो उनके बारे में पता चलता है। तभी जगह, वो कहते हैं ना कि इस जगह की सुध ली, इस खबर के आने के बाद जो है प्रधानमंत्री ने यहाँ की सुध ली या फिर सांसद ने यहाँ की सुध ली। इस तरीके से ये media जब किसी टॉपिक पे अटेंशन दिखाती है, तब जाकर उस टॉपिक पे जितने भी आपके गवर्नमेंट होती है वो भी उस टॉपिक पे अपना अटेंशन दिखाने शुरू करती है, उस पर एक्शन लेना शुरू करती है। उनके जब तक हो सकता है वो उनकी नज़र में ना हो, उसके बाद जब media में वो टॉपिक उठ जाता है तो सरकार की उस पर नज़र बनती है और वो उस चीज़ को सही करने की कोशिश करती है, सिर्फ इसलिए क्योंकि उसे भी सत्ता में रहना होता है, आगे उन्हें भी अपना गवर्नमेंट चलानी है और अगर वो अपने प्रोमिसेस पूरे नहीं करेंगे, जनता का भला नहीं करेंगे तो जनता उन्हें नहीं बैठाएगी। डेमोक्रेसी डेमोक्रेसी इज़ जो मैंने आपको पहले बताया कि गवर्नमेंट को चूज़ करने का हक सिर्फ जनता के पास है और जब जनता का भला करेंगे तभी गवर्नमेंट में आप रह सकते हैं, सत्ता में रह सकते हैं। तो आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। Role of media and democracy क्या होता है वो आपको अच्छे से समझ में आया होगा। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। Thank you so much.